गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, Navya Online Study Channel में मैं सुनील उपाध्याय आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं। आज Topsy-turvy land का हम दूसरा भाग पढ़ेंगे जिसमें हम इसकी एक्सरसाइज को करेंगे। और एक बात और बच्चों, जिन्हें भी मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ में कहीं कोई प्रॉब्लम आती है या कोई समस्या है या वो उन्हें नहीं लगता है कि ये वीडियो काम के हैं, तो मेरा उनसे विनम्र निवेदन है कि वो दूसरे वीडियो पर जाएं। बहुत सारे यूट्यूब पे ऑप्शन हैं, आप वहां जाके उन वीडियोस को देखें। मेरे को कहीं कोई उन बच्चों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जहां आपको अच्छा लगता है आप उन वीडियोस को देखें, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। When do children go to school in Topsy-turvy land? When कब, do children go, कब बच्चे Topsy-turvy land पे स्कूल जाते हैं? तो आपको पता है कब जाते हैं बच्चे वहाँ स्कूल, बताओ बच्चों। तो वहाँ पे कब जाते हैं बच्चे स्कूल? एट नाइट, ठीक है। आप क्या लिखोगे? At night. तो चलिए मैं इसमें लिख भी देता हूँ आप बच्चों के लिए, at night, N I G H T. चलिए दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है इसका, in the poem if buses travel in on the sea, poem में अगर बसेस जो है वो सी में ट्रेवल करती हैं, then where do boat travel, तो बोट्स कहाँ ट्रेवल करेंगी, करती हैं, ठीक है। How should it right be, और इसे कहाँ होना चाहिए? तो आपको पता है उसमें क्या बताया गया था कि बोट्स जो है वो स्ट्रीट में ट्रेवल करती हैं। कहाँ ट्रेवल करती हैं? स्ट्रीट में। तो आप लिखोगे, क्या लिखोगे कि इन द पोएम, ठीक है, इन द पोएम, ठीक है, in the poem boats travel, boats travel up and down the street, up and down the street कहाँ करती हैं? चलिए मैं लिख देता हूँ, बोट्स इन द पोएम आप लिख लेना, जो ये वाला आपका हुआ, in the poem boat, B O A T S, boats travel, T R A V E L, travel, ठीक है, on the sea, on sorry on the travel, एक मिनट, ट्रेवल, हाँ, boats travel up and down the street, up and down, D O W N, down the street, S T R, ठीक है, S T R double E T S, streets, ठीक है। और इसका आगे का पोर्शन मैं इसे मिटा रहा हूँ। और क्या है, कहाँ इसे होना चाहिए, तो कहाँ इसे होना चाहिए, कह रहा है कि, तो आप लिखोगे boat should rightly be in water, ठीक है, it should be, या आप लिखोगे इसको it should be, it Should be, S H O U L D, should be on water, पानी में ही होना चाहिए ना उसको। चलिए उसके बाद है थर्ड है the topsy turvy land is very different from all land, let's draw a comparison by filling in sentence wherever need. तो चलिए इसे हम कंप्लीट करते हैं। तो इसमें क्या है, सबसे पहले है कि people walk on their head, तो लोग जो है Topsy-turvy land पे अपने हेड से चलते हैं। तो हम, हमारे लैंड पे किससे चलते हैं, पाँव से। तो आप बस, अ, इससे ऑन देयर क्या लिख दोगे यहाँ पे, फीट, इस वाले में, ठीक है। उसके बाद है हमारे इसमें क्या करते हैं, the buses run on land. अब यहाँ पे लिखोगे द बसेस, ठीक है, रन ऑन किसमें, सी, सी था इसमें, एस ई ए, सी लिख दोगे। तो चलिए थर्ड वन है Topsy-turvy land में they wear their hat on feet, ठीक है, वो अपने, अ, हैट को कहाँ पहनते हैं, अपने फीट पे। लेकिन हमारे यहाँ का कहाँ किस पे पहनते हैं, हैं दे, अ, किस में पहनते हैं, they wear their hat on किस पे, head, H E A D, H E A D, ठीक है। तो इसमें ये लिख दोगे आप। फिर हमारे लैंड में जो अगला नेक्स्ट है क्या है, the boat sail in the sea, the boat sail in the sea. तो यहाँ लिख दोगे, इस वाले में लिख दोगे, क्या लिखोगे, boats run on the street, boat, boats run on the street. Next है people pay for what they don't get, जो उन्होंने लिया ही नहीं उसके लिए पीपल पे करते हैं किसमें, Topsy-turvy land में। लेकिन हमारे यहाँ क्या करते हैं, people pay for what they get, people pay for what they get, ये डोंट इसमें से यहाँ हटा दोगे इस वाले में। चलिए ये भी कंप्लीट हो गया आपका। अब क्या है, अब आपका आ गया फाइंड विथ साउंड, ठीक है, प्लीजर, ट्रीजर, मीजर, ठीक है, वियर, टीयर, तो इनको आपने क्या करना है, stair, where, plant, canned, scanned, stand, topsy turvy, hurly burly, curly whirly, तो इनको आप पढ़ना सीखिए। उसके बाद है ये कुछ आपके जंबल वर्ड हैं, क्या हैं, जंबल वर्ड हैं। तो फटाफट मैं बता देता हूँ, आप वीडियो पॉज करके देख लेना। तो फर्स्ट वन क्या है, Renu nutty is a girl, तो आप लिखोगे Renu is a nutty girl. क्या लिख दोगे, Renu is a nutty girl. भाई इन्हीं कोई ठीक कर देना है, कहीं कोई वर्ड बाहर से नहीं लगाना है, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट क्या है, अनटाइडी रूम हर ऑलवेज, तो आप लिखोगे her room is always untidy, ठीक है। तो थर्ड वन क्या करोगे आप, Mother her advise her clean to it, तो आप लिखोगे her mother advise her to clean it, ठीक है, तो ये भी हो गया। अगला क्या है, never listen she her mother to, ठीक है, तो she never listen to her mother, क्या लिखोगे, she never listen to her mother. Last one क्या है, kind of what child are you are, तो what kind of a child are you, ठीक है, तो ये हो गया। Can you tell something that go topsy-turvy land, topsy-turvy at home, ये आप स्वयं इसमें करना, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैं बताऊं। उसके बाद नेक्स्ट हम आते हैं, ये क्या है, हाँ ये देखिए, ये जो है ये दो इन्होंने क्या कर रखे हैं, दो आप पिक देख रहे हो यहाँ पे, ठीक है, तो इनको आपने देखना है। और उसके बाद एक इन्होंने यहाँ पर स्टोरी बना रखी है, two story get mix, sort them out and write them in the appropriate boxes. तो एप, तो जो भी ये, आ, क्या कहते हैं लाइनें लिखी हैं, इनको आपने देखना है कि आपको कौन से बॉक्स में इनको लिखना है, द मैजिक काइट में या फिर who did the lion eat वाले में। तो ये इसमें आ जाएगा, तो इसमें आप इसे स्वयं कर लेंगे, इसमें कुछ भी आ, ऐसा है नहीं कि जो आपको बताया जाए, आप लोग इसको देख सकते हो। तो चलिए ये लेसन कंप्लीट होता है, उसके बाद हम नेक्स्ट लेसन के को करते हैं। तब तक आप इसे देखिए, कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो प्रॉब्लम्स के लिए अगर आपको लगता है कि चैनल आपको कुछ चीज़ें समझ में आ रही हैं तो राइट कमेंट अगर आपके होंगे तो उनका मैं ज़रूर जवाब दूंगा। चलिए ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।